प्रश्नावली 12.1 की पार्ट वन और पार्ट टू वीडियो में हमने प्रश्न संख्या एक से प्रश्न संख्या पाँच तक के प्रश्नों को हल किया है। आज प्रश्नावली 12.1 के पार्ट थ्री वीडियो में हम प्रश्न संख्या 6 से प्रश्न संख्या 10 तक के प्रश्नों को हल करेंगे। प्रश्न संख्या 6, तीन के दो लगातार गुणज ज्ञात कीजिए जिनका योगफल 33 है। आइए इसे हल करते हैं। मान लिया कि पहली गुणज, पहली तीन की गुणज बराबर x, इसलिए लगातार दूसरी आ, तीन की गुणज आ, ये हो जाएगी x प्लस थ्री। तो हमारा जो अभिष्ट समीकरण होगा आ, या कहें प्रश्न से, प्रश्न प्रश्न में क्या है कि दोनों का योगफल 33 है। आइए दोनों को हम योग जोड़ते हैं। पहला गुणज x और दूसरा x प्लस थ्री बराबर 33, या ये x plus x two x हो गया, two x plus three equal to तैंतीस। हमें ये समीकरण प्राप्त हो गया है। अब इस समीकरण को हम हल करेंगे तो हमें x का मान मिल जाएगा, यानी हमें तीन का पहला गुणज मिल जाएगा। तो आइए इसे हल करते हैं। आ, इस समीकरण के बाएं पक्ष और दाएं पक्ष से हम तीन घटाएंगे, तो two x plus three minus three equal to तैंतीस घटाओ तीन। तो ऐसा करने से ये देखिए प्लस थ्री और माइनस थ्री कैंसिल हो गया, और इसी कैंसिल करने के लिए हमने घटाया था। तो ये आ गया हमारा two x equal to thirty.
या अब हम क्या करेंगे कि दोनों पक्ष में दो से भाग देंगे। Two x by two is equal to thirty by two. तो ये हमारा आ गया x is equal to fifteen, यानी हमारा जो पहला गुणज है वो आ गया पंद्रह। इसलिए तीन की आ, पहली गुणज जो हमें चाहिए थी बराबर पंद्रह और दूसरी गुणज तो हमने क्या किया था, इसमें तीन जोड़ा था तो यहाँ हम पंद्रह में तीन जोड़ेंगे तो ये आ गया अट्ठारह। तो हमारी आ गई पहली गुणज पंद्रह और दूसरी गुणज अट्ठारह। प्रश्न संख्या सात, सोनू के दादाजी की उम्र सोनू के उम्र का पांच गुना है, दोनों के उम्र का अंतर साठ वर्ष है। सोनू एवं उसके दादाजी का उम्र क्या है? तो यहां दादाजी और सोनू में किसकी उम्र कम है? निश्चित रूप से सोनू की उम्र, उम्र कम है। तो जिसकी उम्र कम होती है इस तरह के प्रश्नों में हम उसी के उम्र को मानते हैं। मान लिया कि सोनू की उम्र बराबर एक्स वर्ष, इसलिए दादा की उम्र, दादा की उम्र कितनी है? पांच गुनी है उसकी, यानी फाइव एक्स। प्रश्न से दोनों के उम्र का अंतर साठ वर्ष है, यानी five x minus x is equal to sixty. दादा की उम्र से हम आ, सोनू सोनू की उम्र घटा दे रहे हैं तो साठ वर्ष आ रहा है। ये हमारा प्रश्न में दिया हुआ है कि दोनों का अंतर साठ वर्ष है। या फाइव एक्स से एक्स हम माइनस करते हैं, या आ गया four x is equal to sixty. अब हम इस समीकरण के, ये हमारा समीकरण मिल गया, इस समीकरण को हल करेंगे तो हमारा x का मान आ जाएगा। तो इसे हल करने के लिए हम क्या करेंगे कि दोनों पक्ष में चार से भाग देंगे, ये फोर एक्स बाई फोर और ये सिक्सटी बाई फोर। तो हमारा x का मान आ गया पंद्रह। इसलिए सोनू की उम्र बराबर पंद्रह वर्ष।
और सोनू के दादा की उम्र पांच गुनी है, यानी five into fifteen equal to seventy five वर्ष। प्रश्न संख्या आठ, एक विषम बाहु त्रिभुज की भुजाएं x minus two, two x एवं x plus two centimetre है। त्रिभुज का परिमाप सोलह सेंटीमीटर है, तो भुजाओं की लंबाई ज्ञात कीजिए। हम लोग जानते हैं कि त्रिभुज का परिमाप उनके तीनों भुजाओं का योग होता है। अतः प्रश्न से तीनों भुजाओं को हम जोड़ेंगे तो उनका परिमाप निकलना चाहिए। चलिए तीनों भुजाओं को जोड़ते हैं। ये हो गई पहली भुजा जोड़ ये दूसरी भुजा जोड़ ये तीसरी भुजा, और ये बराबर हमारा दिया हुआ है सोलह सेंटीमीटर। ये माइनस टू और ये प्लस टू, ये कैंसिल हो गया। अब यहाँ है x, to x और x, ये हो गया हमारा four x equal to sixteen. अब इस समीकरण के दोनों पक्ष में हम चार से भाग दे देते हैं, तो फोर एक्स बाई फोर और इधर सिक्सटीन बाई फोर, अर्थात ये आ गया हमारा x बराबर फोर। तो पहली भुजा, तो पहली भुजा हमारी क्या थी, x minus two, तो x का मान हमारा कितना है फोर, तो four minus two equal to दो सेंटीमीटर। दूसरी भुजा ये है टू एक्स, यानी दो इंटू चार, तो ये हो गया आठ सेंटीमीटर। और जो तीसरी भुजा है ये है x plus two, अर्थात चार जोड़ दो बराबर छः सेंटीमीटर। आप तीनों को जोड़ के भी देख लीजिए, आठ दो दस और छः सोलह, सोलह सेंटीमीटर आ जाता है परिमाप, अर्थात हमारा जो x का मान आया है वो सही है। प्रश्न संख्या नौ, आयताकार टेबल टॉप की लंबाई चौड़ाई के तीन गुने से छह मीटर कम है। यदि टेबल टॉप का परिमाप 20 मीटर है तो इसकी लंबाई एवं चौड़ाई ज्ञात कीजिए। तो हाँ, यहाँ हम देख रहे हैं कि चौड़ाई कम होगा और लंबाई ज्यादा होगा, तो हम चौड़ाई को मानते हैं।
मान लिया कि आ, टेबल आ, टॉप की चौड़ाई आ, ये है, ये हमने माना एक्स, एक्स मीटर। तो इसलिए टेबल टेबल टॉप की लंबाई ये कितना होगा, चौड़ाई के तीन गुनी से छह मीटर कम है, यानी चौड़ाई का तीन गुना ये हो गया थ्री एक्स और इससे छह कम है। अब है टेबल टॉप का परिमाप 20 मीटर दिया हुआ है, तो ये टेबल टॉप आयताकार है और आयत की परिमाप क्या होती है, आ, आयत की परिमाप, इसकी परिभा, इसके जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, इसका ये होता है, आप जानते होंगे, दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई, है ना। तो चलिए प्रश्न से आ, ये दो गुना ये दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई, तो लंबाई है यहाँ थ्री एक्स माइनस सिक्स और चौड़ाई है एक्स, तो ये हमारे परिमाप हो गया, लेकिन हमारा परिमाप दिया हुआ कितना है बीस। अब आइए इसे हल करते हैं। टू इंटू ये ब्रैकेट हटाएंगे तो ये three x minus six plus x और इक्वल टू ट्वेंटी, या टू इंटू ये थ्री एक्स और एक्स, ये हो गया हमारा फोर एक्स, छोटी वाले ब्रैकेट अब देंगे, four x minus six equal to twenty. अब दो से इसको गुना कर रहे हैं तो ये हो जाएगा आठ एक्स घटाओ बारह इक्वल टू बीस। अब इस समीकरण के दोनों ओर हम बारह जोड़ रहे हैं, तो एट एक्स माइनस बारह ये प्लस हो गया बारह और यहाँ बीस प्लस बारह। तो हम देख रहे हैं कि ये माइनस बारह और प्लस बारह ये कैंसिल हो जाएगा।
तो हमारा आ गया eight x equal to thirty two. अब दोनों पक्ष को हम आठ से भाग दे रहे हैं, एट एक्स बाई एट और ये थर्टी टू बाई एट। तो हमारा x का मान आ गया चार। तो हमारी टेबल टॉप की जो चौड़ाई होगी, टेबल टॉप की चौड़ाई, ये x हमने माना था और x का मान आ गया चार, यानी चार मीटर। और टेबल टॉप की लंबाई, तो ये क्या था, थ्री एक्स माइनस सिक्स, तो थ्री एक्स का मान क्या है चार और ये घटाओ छः, यानी चार तिहाई बारह और बारह से छः गया छः, तो इसकी चौड़ाई आ गई चार मीटर और लंबाई आ गई छः मीटर। प्रश्न संख्या दस, प्रतिमा काजल से दो वर्ष बड़ी है, दोनों के उम्र का योगफल तीस वर्ष है, दोनों का उम्र ज्ञात कीजिए। तो यहां छोटी कौन है, काजल है, तो हम मानते हैं, मान लिया कि काजल की उम्र बराबर एक्स वर्ष और प्रतिमा की उम्र, ये काजल से दो वर्ष बड़ी है, अर्थात काजल की उम्र में हम दो जोड़ देते हैं, एक्स प्लस टू वर्ष। इसलिए प्रश्न से, प्रश्न में क्या कहा जा रहा है कि दोनों का, दोनों के उम्र का योगफल तीस वर्ष है, तो हम दोनों के उम्र को जोड़ते हैं, x plus x plus two equal to thirty या x plus x plus two equal to thirty. तो ये हो गया हमारा x plus x two x plus two equal to thirty. अब आ, हमें समीकरण मिल गया है, इस समीकरण को अब हम हल करेंगे। तो सबसे पहले हल करने के लिए हम क्या करेंगे कि दोनों ओर दो घटा देंगे, दोनों यार यानी दोनों ओर अर्थात बायां पक्ष और दाहिना पक्ष। तो two x plus two minus two equal to thirty minus two. तो यहां हम देख रहे हैं कि ये प्लस टू है, ये माइनस टू, ये कैंसिल हो गया।
या two x equal to twenty eight. अब दोनों पक्ष में हम दो से भाग देते हैं, two x by two equal to twenty eight by two. तो ये हमारा आ गया x equal to fourteen, अर्थात इसलिए काजल की उम्र, काजल की उम्र बराबर चौदह वर्ष और प्रतिमा, प्रतिमा की उम्र, प्रतिमा की उम्र ये काजल से दो वर्ष बड़ी है, दो हमने x में जोड़ा था तो ये हम चौदह प्लस दो करेंगे तो ये हमारा आ गया सोलह वर्ष। तो हमें काजल की उम्र मिल गई चौदह वर्ष और प्रतिमा की उम्र सोलह वर्ष, दोनों को जोड़ते हैं तो वो तीस आ ही जाता है।